थोड़ा समय आदिवासियों के बारे में बोलना चाहता हूँ आपके लिए कॉंग्रेस पार्टी क्या करने जा रही है सबसे पहले जो भी आपके जमीन की क्लेम्स है फॉरस्ट राइट आक्ट के मुताबिक जो भी जमीन पर आपका हक बनता है उन सब क्लेम्स को हम एक साल के अंदर सेटल करवा देंगे मैंने पहले कॉंट्राक्ट लेबर की बात की जब भी गरीब लोगों के रोजगार की बात होती है चाहे वो आदिवासी हो गलेत हो पिछडे हो जनरल कास्ट के गरीब लोग हो तो उनको कॉंट्राक्ट बेसिस पे रखा जाता है उनको पर्मनेंट नहीं किया जाता किसी प्राइवेट कंपनी में कोई मैनेजर रखा जाता है तो उसे पर्मनेंट जॉब जी दी जाती है आये सफसर को पर्मनेंट जॉब दी जाती है मगर गरीब लोगों को कॉंट्राक बेसिस पे जॉब दी जाती है ठेकेदारी से जॉब दी जाती है और जब भी उसको हटाने की जरुवत होती है एक मिनट में बिना कोई कॉम्पनसेशन उसको उठा के बाहर फेग देते हैं ये जो ठेकेदारी प्रता है इसको कॉंग्रेस पार्टी की सरकार खतम करने जा रही है सरकार में और पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में ठेकेदारी प्रता हम बंद करेंगे और जिसको भी नौकरी मिलेगी वो पर्मनंट नौकरी होगी वो सरकारी नौकरी होगी और वो किसी ठेकेदार के थुरू नौकरी नहीं होगी इससे आदिवासियों को, दलितों को, पिछड़ों को, गरीब जनरल कास के लोगों को फाइदा होने जा रहा है SC, ST और OBC की जो स्कॉलर्शिप्स हैं, उनको हम दुगना करने जा रहे हैं और शायद सबसे बड़ा काम, जहां भी आदिवासियों की 50% से ज़ादा अबादी है, वहाँ पे हम six schedule को लागू करने जा रहे हैं अब BJP के लोग गलत बात फैला रहे हैं, कह रहे हैं कि six schedule के माधियम से बाकी लोगों को नुकसान होगा यह बिलकुल गलत है, six schedule का मतलब कि district collector नहीं चलाएगा, local level पे committee चलाएगी, उस committee में आदिवासी होंगे, OBC होंगे, दलित होंगे, general class के लोग होंगे तो OBC को गलत को नुकसान नहीं होगा, किसी को नुकसान नहीं होगा, सिर्फ यह बात होगी, कि आपका जो local area है, आप लोग उसको locally चलाओगे पंचायत के level से चलाओगे, ward के level से चलाओगे, और उपर से, दिली से, या district collector के office से, वो नहीं चलाया जाएगा, यह फरक है और इससे सिरफ आदिवासियों को नहीं फाइदा होगा, हर work को फाइदा होगा, तो यह हम उन district में करने जा रहे हैं, जहां भी आदिवासियों की अबादी 50% से जादा है, और इससे ना किसी OBC का नुकसान होगा, ना किसी गरीब general cast का नुकसान होगा, इससे सिर्फ यह फर पूरा काम किया जाएगा, तो आपको district collector के पास नहीं जाना पड़ेगा, आप गाउं से, छोटे-छोटे कस्बों से ही अपनी सरकार को चलाओगे, यह फरक है, भाई और मैंनो आपने देखा होगा, मैंने शुरुआत में आदिवासियों और वनवासियों की बात की, आपने देखा होगा, बीजेपी ने एक वीडियो वाइरल किया, उसमें उनका एक कार्यकरता, एक आदिवासियों युवा पर, हिंदुस्तान के भविश्य पर, पिशाप कर रहा था, आपने देखा होगा, देखा, पुरे हिंदुस्तान में उन्होंने ये वीडियों फिला पहले पिशाप करते हैं और फिर पूरे हिंदुस्तान में बीजेपी के लोगों ने इस वीडियो को फेलाया आपका अपमान किया यह फरक है आप में हम में और उन में हम आपको अपना हक देने की बात करते हैं आपके युवाओं को स्कूल, कॉलिज, युनिवर्सिटी में डालने की बात करते हैं आपको सरकारों में शामिल करने की बात करते हैं और उनके कार्य करता आपके बच्चों पर पिशाप करते हैं तो यही यही फरक है अब आकरी बात सबसे बड़ी बात देश में आठ परसेंट आदिवासी है आठ परसेंट आदिवासी है पचास परसेंट तक्रीबन पिछड़े वर के लोग है पंद्रा परसेंट दलित है आप हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो दोसों सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो उनके मालिकों के नाम की लिस्ट निकालो इन कंपनियों में आपको एक आदिवासी नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक पिछड़ा नहीं मिलेगा ये हमारे मीडिया के कैमरेल ये लोग खड़े हैं इनके मालिकों में आपको एक आधिवासी नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक पिछड़ा नहीं मिलेगा एक गरीब नहीं मिलेगा इसलिए ये आपकी बात नहीं करते इसलिए कभी भी ये किसानों की बात नहीं करेंगे मज़़ूरों की बात नहीं करेंगे कॉंट्राइक लेबर की बात नहीं करेंगे तो हिंदुस्तान के संस्ताओं में अगर आप देखें हिंदुस्तान के प्राइवेट हस्पतालों को देखिए प्राइबेट कॉलेज, प्राइबेट युनिवर्सिटी को देखिए बड़ी-बड़ी कंपनियों को देखिए आपको उन में ना एक आदिवासी मिलेगा, ना एक पिछडा मिलेगा, ना एक दलित मिलेगा गरीब जनरल कास का भी नहीं मिलेगा हिंदुस्तान की सरकार 90 लोग चलाते हैं आये सबसर हैं दिली में बैठते हैं पूरा बजट वो बाठते हैं सेना को कितना पैसा मिलेगा सडक के लिए कितना जाएगा स्वास में कितना जाएगा सडक बराने में कितना जाएगा railways को कितना मिलेगा 90 apsar सारे के सारे निटने लेते हैं नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि OBC सरकार चला रहा हूँ नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि आदिवासियों की रक्षक रखता हूँ भाईयों और बहनों 90 में से एक apsar आदिवासी है 90 में से 1 आपकी अबादी 8% और वो जो एक अपसर है उसको कोने में बठा रखा है उसको कोई जिम्मेदारी नहीं देते बात समझ नहीं है तो मैं बताता हूँ अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे कर्च करती है तो आदिवासी अपसर 10 पैसे का निर्णे लेता है पिछडे अपसर 100 रुपे में से 5 रुपे का निर्णे लेते है दलित अपसर 100 रुपे में से 1 रुपे का निर्णे लेते है 50 परसेंट अबादी 5 परसेंट हिस्सेदारी दलितों की 15 परसेंट अबादी 100 रुपए में से 1 रुपिया और आदिवाथेयों की 8% अबादी और 100 रुपए में से 10 पैसे 10 पैसे आज के टाइम में 100 रुपए में से 10 पैसे आपके तो यह बदलना है कैसे बदलेगा जाति जनगर्ना दूद का दूद पानी का पानी उसके बाद एकनोमिक सर्वे धन का सर्वे हिंदुस्तान में कितना धन है किसके पास है किसके हातों में है आदिवासियों के हातों में कितना गलितों के हातों में कितना पिछ्डों के हातों में कितना गरीब जेनरल कास के हातों में कितना यह करना है जैसे चोट लगती है आप हस्पताल जाते हैं डॉक्टर कहता है भईया इक्सरे कराओ मैं यही कह रहा हूँ हिंदुस्तान में करोणों लोगों को चोट लग रही है मैं यह कह रहा हूँ कि भईया एकसरे करा दो पता लगा दो कि धन किसके हाथ में